Welcome to study go with ZEENAT. आज इस वीडियो में हम CrPC का चैप्टर नंबर 9 कवर करेंगे। इस चैप्टर में Section 125 से लेकर 128 तक के प्रोविजन दिए गए हैं, जो बेसिकली वाइफ, चिल्ड्रन और पेरेंट्स इनके मेंटेनेंस की बात करते हैं। वहीं हम देखते हैं हिंदू लॉ, मुस्लिम लॉ, यहाँ पर भी मेंटेनेंस के बारे में कुछ प्रोविजन दिए गए हैं। वो प्रोविजन क्या है ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि अभी हम उनकी बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे CrPC के चैप्टर नंबर 9 में ये जो प्रोविजन दिए गए हैं इन प्रोविजन की। और इन प्रोविजन को हम कहते हैं कि ये सेक्युलर प्रोविजन है, क्योंकि यहाँ पर जो एंटाइटल हो रहे हैं मेंटेनेंस की एप्लीकेशन लगाने के लिए Section 125 ऑफ CrPC में, उनका ना किसी पर्टिकुलर रिलीजन से होना जरूरी नहीं है, किसी भी रिलीजन के हो फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप इन चारों में से किसी भी कैटेगरी में फॉल हो रहे हो, आप पहुंच सकते हो जेएम फर्स्ट क्लास के पास, लगा सकते हो Section 125 ऑफ CrPC की एप्लीकेशन कि मेंटेनेंस चाहिए जी। और मेंटेनेंस की जो एप्लीकेशन लगी है उस पर सुनवाई सिर्फ और सिर्फ जेएम फर्स्ट क्लास ही कर सकता है। अगर कोई और ही मजिस्ट्रेट उसकी सुनवाई करता है तो वो ऐसी इरेगुलरिटी मानी जाएगी जो कि section 461 clause G of CrPC के तहत प्रोसीडिंग को विशिएट करने वाली होगी। एप्लीकेशन जो डाली जाती है मेंटेनेंस के लिए Section 125 में, वो जस्ट एक एप्लीकेशन होती है, उसको आप ये नहीं कह सकते हो कि कंप्लेंट कर दी उस व्यक्ति के खिलाफ। मान लो किसी व्यक्ति से उसकी वाइफ ने मांगा है मेंटेनेंस Section 125 ऑफ CrPC की एप्लीकेशन लगा के, तो वो व्यक्ति ये नहीं सोच सकता है कि उसके खिलाफ कंप्लेंट होगी, क्योंकि उसने कोई ऑफेंस थोड़ी किया, उससे तो मेंटेनेंस मांगा जा रहा है। तो जो एप्लीकेशन होती है ना उसको कंप्लेंट नहीं माना जाता है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि उसमें कोई एलिगेशन नहीं होती है किसी ऑफेंस के कमीशन की, सिर्फ मेंटेनेंस ही तो मांग रहे हैं। तो ये कुछ बातें आपने ध्यान रखनी है। वहीं जो आपका Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Bill 2023 है, इसमें मेंटेनेंस वाला चैप्टर है चैप्टर 10 और सेक्शन है 144 से लेकर 147 तक। बस अंतर यही है। CrPC में चैप्टर नंबर 9 में Section 125 से लेकर 128 तक दे रखे हैं मेंटेनेंस वाले। वहीं जो आपका Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Bill 2023 है उसमें चैप्टर नंबर 10 में ये चीज दे रखी है Section 144 से लेकर 147 तक। तो ध्यान रखना कि CrPC का Section 125 है तो उसकी जगह 2023 वाले बिल में 144 है, 126 की जगह 145 है, 127 की जगह 146 है, 128 की जगह 147 है। बस ये सेक्शन नंबर चेंजेस हैं, बाकी कोई चेंज नहीं है। मेंटेनेंस वाला पूरा का पूरा चैप्टर एज it is ही है। हाँ, एक चीज है और जो कि वो ये है कि यहाँ पर आपको जैसे कि पुराने वाले CrPC में देखने को मिलेगा मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास, इसके आगे बस ये लिख दिया judicial magistrate of first class. तो ये तो बहुत कॉमन सेंस की बात है, जहाँ पे मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास की बात की गई है तो वो ऑब्वियस की बात है जुडिशियल मजिस्ट्रेट ही होगा। और इस कॉमन सेंस को अप्लाई करते हुए मैंने अपनी पीडीएफ में भी जेएम फर्स्ट क्लास ही लिखा हुआ है, मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास नहीं लिखा हुआ है। तो पुरानी वाली पीडीएफ में मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास था, नई वाली में judicial magistrate of first class लिख दिया। बाकी जहां पर भी इस चैप्टर में मजिस्ट्रेट लिखा है उसके आगे ना जुडिशियल मजिस्ट्रेट कर दिया इन्होंने, जुडिशियल लगा दिया, तो ये है थोड़ा अंतर।
बाकी एज सच उतना कोई डिफरेंस नहीं है, चैप्टर पूरा का पूरा एज इट इज वही है जो पुराने वाले CrPC में दे रखा है, चैप्टर नंबर 9 Section 125 से लेकर 128 तक। बस ये चीज आपने ध्यान रखनी है, वो भी तभी ध्यान रखनी है जब ये जो 2023 वाला बिल है ये बन जाएगा एक्ट। अदरवाइज जो बात मैंने अभी तक डिस्कस की है इस वाले पेज पर रख के आपको वो भूल जाना। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से मुझे एक फेवर चाहिए कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताया करो कि वीडियो कैसा लगा, कुछ भी मतलब लिखा करो कमेंट सेक्शन में, but at least comment section भर दिया करो। आईपीसी एंड CrPC ये दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके वीडियो कोर्स अवेलेबल हैं और ये जो सब्जेक्ट यहाँ पर मेंशन है इनके पीडीएफ नोट अवेलेबल है। अगर आपको परचेस करना है तो आप परचेस करने के लिए या तो मुझे मेल कर सकते हैं, मेरा ईमेल एड्रेस आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, या फिर आप मुझे मेरे टेलीग्राम आईडी पर मैसेज कर सकते हैं जो कि यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया। जब आप मुझे मैसेज करेंगे या फिर मेल करेंगे मैं आपको पूरी डिटेल दे दूंगी इन सभी के बारे में जो भी आपने परचेस करने के लिए मुझे मेल या मैसेज किया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब हम Section 125 से लेकर 128 तक के जो प्रोविजन दिए गए हैं चैप्टर नंबर 9 में उनको एक एक करके निपटाएंगे। तो सबसे पहले Section 125 की अगर हम बात करें तो यहाँ से सवाल आता है प्रीलिम्स में कि वाइफ, चिल्ड्रन एंड पेरेंट्स ये किस सेक्शन के तहत मेंटेनेंस की एप्लीकेशन लगा सकते हैं, तो आंसर है Section 125। ये पूछ लेते हैं कि Section 125 के तहत कौन कौन एंटाइटल होता है मेंटेनेंस के लिए, एप्लीकेशन किस कोर्ट में लगती है, जेएम फर्स्ट क्लास की कोर्ट में, ये पूछ लेते हैं। ये पूछ लेते हैं कि जब तक मेंटेनेंस की एप्लीकेशन डिस्पोज ऑफ नहीं हो जाती है, मीन वाइल क्या इंटरिम मेंटेनेंस का भी ऑर्डर दिया जा सकता है, तो इसका आंसर भी Section 125 में दिया गया है। ये सवाल पूछा जाता है कि जो वाइफ होती हैं वो कब मेंटेनेंस की हकदार होती हैं अपने हस्बैंड से और कब अपने हस्बैंड से मेंटेनेंस नहीं ले सकती हैं Section 125 ऑफ CrPC के तहत, तो इसका आंसर भी Section 125 में ही दिया गया है। यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि वाइफ तो अपने हस्बैंड से मेंटेनेंस का क्लेम कर सकती है बट हस्बैंड अपनी वाइफ से नहीं कर सकता है। वहीं हम देखते हैं हिंदू मैरिज एक्ट में Section 24 एंड Section 25। Section 24 बात करता है मेंटेनेंस पेंडेंट लाइट की और Section 25 बात करता है परमानेंट एलिमनी एंड मेंटेनेंस की। तो इन सेक्शंस के तहत जो मेंटेनेंस है वो हस्बैंड या वाइफ इन दोनों में से कोई भी क्लेम कर सकते हैं, तो ये चीज आपने ध्यान रखनी है। तो अब यहाँ पर सबसे पहली चीज Section 125 में ये कही गई है कि कोई भी पर्सन, इसका मतलब क्या है अभी हम बाद में डिस्कस करेंगे। ये कह रहे हैं कि कोई भी पर्सन अगर ऐसा है जिसके पास सफिशिएंट मीन्स है, सफिशिएंट साधन है कि वो ये जो चार लोग बता रखे हैं इनमें से जो भी है उसको मेंटेन कर सकता है, लेकिन फिर भी वो या तो बाय वर्ड्स या फिर बाय हिज कंडक्ट, या तो बाय वर्ड्स लाइक मुंह पे ही बोल दिया, या फिर बाय हिज कंडक्ट नेग्लेक्ट करता है या रिफ्यूज करता है मेंटेन करने से, किसको, इनमें से किसी को भी। तो इनमें से जिसको भी रिफ्यूज किया जा रहा है, नेग्लेक्ट किया जा रहा है मेंटेन करने से, ये क्या कर सकते हैं, ये पहुंच सकते हैं जेएम फर्स्ट क्लास के पास और मांग सकते हैं इस व्यक्ति से मेंटेनेंस।
अब जेएम फर्स्ट क्लास को अगर ये चीज़ प्रूफ कर दी जाती है कि हाँ नेग्लेक्ट किया जा रहा है, रिफ्यूज़ किया जा रहा है, तो जेएम फर्स्ट क्लास इस व्यक्ति को ऑर्डर कर सकता है कि जैसा कि मजिस्ट्रेट को सही लग रहा है उस मंथली रेट पर मेंटेनेंस के रूप में मंथली अलाउंसेस दे, किसको, इनमें से जो भी आए हैं ना उसको, और मंथली अलाउंसेस के रूप में इनमें से जिसको भी पैसा दिया जाना है वो पे किसको किया जाए, ये time to time magistrate direct कर सकता है। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये है कि मान लो कोई माइनर चाइल्ड है और उसके लिए मेंटेनेंस मांगा जा रहा है किससे, फादर से, Section 125 ऑफ CrPC के तहत। तो जो माइनर चाइल्ड है उसको थोड़ी दे सकते हैं पैसे कि जा अपना खर्चा उठा ले, नहीं, क्या कर सकते हैं कि माइनर चाइल्ड जिसकी केयर में है उस पर्सन को दिलवा सकते हैं कि इसको पे करना, फिर ये इसका भरण पोषण करेगा। तो कहने का मतलब इस लाइन का ये है कि time to time magistrate direct कर सकता है कि देना किस व्यक्ति को है पेमेंट मंथली अलाउंसेस के रूप में जो मेंटेनेंस का जा रहा है वो। ऑलराइट, तो ये कह रहा है Section 125। अब यहाँ पर Section 125 में आगे बढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए कि ये चार लोग हैं कौन जो मेंटेनेंस का दावा करने के लिए बताए गए हैं Section 125 में टाइटल। तो इन चारों लोगों को ना हम एक एक करके खोल खोल के पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमारे सामने आती है वाइफ, जो खुद को मेंटेन नहीं कर सकती है। वो क्या कर सकती है, वो अपने हस्बैंड से मेंटेनेंस का क्लेम कर सकती है। तो यहाँ पर वाइफ के कंटेक्स्ट में एनी पर्सन का मतलब है उसका हस्बैंड, यानी कि वाइफ जो खुद को मेंटेन नहीं कर सकती है वो अपने हस्बैंड से मेंटेनेंस का दावा कर सकती है। बट शर्त यह है कि जो वाइफ है वो लीगली वेडेड हो उस व्यक्ति से, वो उसकी लेजिटिमेट वाइफ हो। वहीं अगर हम बात करें वॉइडेबल मैरिज की, तो हिंदू मैरिज एक्ट में हम पढ़ते हैं सेक्शन 12 में कि कब वॉइडेबल मैरिज को वॉइड डिक्लेयर करवाया जा सकता है। तो जब तक कि सेक्शन के तहत मैरिज को वॉइड नहीं डिक्लेयर किया जाता तब तक मानी जाती है कि वॉइडेबल मैरिज वैलिड है, बाइंडिंग है। इसी वजह से जो वॉइडेबल मैरिज होती हैं वो बेसिकली Section 125 ऑफ CrPC के तहत मेंटेनेंस लेने के राइट को ख़त्म नहीं करती हैं। बट जो वॉइड मैरिज होती हैं, जो एब इनिशियो वॉइड होती हैं, वो Section 125 ऑफ CrPC के तहत मेंटेनेंस लेने के राइट को ख़त्म करती हैं। ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। इसीलिए जो वॉइड मैरिज के कंसिक्वेंस में वाइफ बनती है उसको हम लेजिटिमेट या लीगली वेडेड वाइफ नहीं मानते हैं। फर्क नहीं पड़ता है कि वाइफ किस एज की है, किस रिलीजन की है, बट उसकी वो लेजिटिमेट वाइफ होनी चाहिए, लीगली वेडेड वाइफ होनी चाहिए। इसीलिए कहते हैं ये कि जिनके लिए बाइगैमी एक पनिशेबल ऑफेंस है, उनके मामले में ये चीज़ है कि उनकी जो सेकंड वाइफ होती है वो मेंटेनेंस की हकदार नहीं होती है Section 125 ऑफ CrPC के तहत। फॉर एग्जाम्पल मान लो जो ए है वो हिंदू धर्म से बिलोंग करता है, उसकी वाइफ थी बी, फिर ए ने शादी कर ली दूसरी किसके साथ, सी के साथ, जबकि बी जो उसकी वाइफ है वो जिंदा है और डिवोर्स भी नहीं हुआ है, फिर भी शादी कर ली। तो अब जो ए है वो लायबल होगा बाइगैमी के ऑफेंस के लिए। तो जो सी है, जो इसकी सेकंड वाइफ है, ये ए से नहीं कर सकती है मेंटेनेंस का क्लेम, क्योंकि वो उसकी लेजिटिमेट वाइफ नहीं है, लीगली वेडेड वाइफ नहीं है। वहीं अगर हम एग्जाम्पल लें मुस्लिम वाइफ का, तो मुस्लिम वाइफ चाहे सेकंड मुस्लिम वाइफ हो, थर्ड मुस्लिम वाइफ हो, चौथी मुस्लिम वाइफ हो, ये सारी वाइफ अपने हस्बैंड से मेंटेनेंस का क्लेम कर सकती हैं, क्योंकि मुस्लिम में चार चार शादियां करना अलाउड है, उनके ऊपर बाइगैमी की पनिशमेंट नहीं लगती है, उनके कंटेक्स्ट में बाइगैमी एक ऑफेंस नहीं माना जाता है। ऑलराइट, इसके अलावा recently Punjab and Haryana high court ने अजय भारद्वाज वर्सेस ज्योत्सना 2016 के केस में कहा था कि जो महिला लिव इन रिलेशनशिप में रह रही हैं वो भी एलिजिबल हैं Section 125 ऑफ CrPC के तहत अपने पार्टनर से मेंटेनेंस का क्लेम करने के लिए। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। अब क्वेश्चन आता है ये कि जो डिवोर्सी होती हैं, यहाँ पे कह रहे हैं ना कि वाइफ मेंटेनेंस ले सकती है अपने पति से, तो क्या पति की जो डिवोर्सी है वो भी ले सकती है मेंटेनेंस? तो उसको भी वाइफ के टाइटल में रखा गया है। और ये चीज़ कहाँ से पता चलती है? सबसेक्शन 1 में जो एक्सप्लेनेशन दिया गया उसके क्लोज बी में ये कहा गया है कि वाइफ का मतलब डिवोर्सी से भी है, चाहे महिला ने खुद डिवोर्स लिया हो या पति ने उसको डिवोर्स दिया है, बट शर्त यह है कि उसने दोबारा से शादी नहीं की है। तो ऐसी डिवोर्सी जो है वो भी वाइफ के टाइटल के अंदर आएगी और अपने उस पति से जिससे उसका डिवोर्स हुआ है मेंटेनेंस ले सकेगी Section 125 ऑफ CrPC में। और इसीलिए ये चीज़ है कि अगर डिवोर्स हुआ है तो एक, अगर हम बात करें मुस्लिम्स में तो एक डॉक्यूमेंट एग्जीक्यूट होता है जिसको हम कहते हैं तलाकनामा। जब होता है क्या तलाक, तो तब तलाकनामा एग्जीक्यूट होता है। तो उसमें अगर कोई एग्रीमेंट किया गया हो या कंडीशन लगाई गई हो कि जो वाइफ है वो मेंटेनेंस का क्लेम नहीं करेगी, तो ये कंडीशन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इस एग्रीमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कहाँ पर फ़र्क नहीं पड़ता है? Section 125 ऑफ CrPC के ऊपर। इस एग्रीमेंट या इस कंडीशन के होने के बावजूद भी Section 125 ऑफ CrPC के तहत मेंटेनेंस का दावा किया जा सकता है और ये एग्रीमेंट और ये कंडीशन वगैरह जैसे कि पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट है, वॉइड होंगी। ऑल राइट, इसके अलावा एक क्वेश्चन आता है जो अभी आपको समझ नहीं आएगा, पहले आपको क्लोज भी पढ़ना पड़ेगा तभी वो क्वेश्चन समझ में आएगा। तो क्लोज भी है क्या? क्लोज भी ये कह रहा है कि लेजिटिमेट या illegitimate minor child, minor child बताया गया है एक्सप्लेनेशन के क्लोज ए में कि माइनर चाइल्ड का मतलब क्या है। माइनर चाइल्ड का मतलब वह है जो कि इंडियन मेजोरिटी एक्ट के तहत एज ऑफ मेजोरिटी गेन नहीं किया है, यानी कि age of majority basically normal cases में 18 ईयर्स होती है। जो व्यक्ति 18 ईयर्स से कम का होता है वो माइनर होता है, और जिसके लीगल गार्जियन नियुक्त किए जाते हैं उसके केस में एज ऑफ मेजोरिटी होती है 21 ईयर्स। जो व्यक्ति 21 ईयर्स से कम का होता है उसको माइनर कहते हैं। किस केस में? जिसके लीगल गार्जियन नियुक्त किए गए हैं उस केस में। तो बेसिकली यहाँ पे कह रहे हैं कि लेजिटिमेट या फिर इलेजिटिमेट माइनर चाइल्ड अगर है, फर्क नहीं पड़ता उसकी शादी हो रखी है या फिर उसकी शादी नहीं हुई है, अगर वो खुद को मेंटेन नहीं कर सकता है तो वो मेंटेनेंस का क्लेम कर सकता है। किससे? लाइक फादर से अपने। तो अब यहाँ पर माइनर चाइल्ड लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है। मान लो माइनर चाइल्ड है लड़की, फीमेल है और वो मैरिड है, तो मैरिड भी ले सकती है अपने फादर से मेंटेनेंस अगर वो माइनर है, बट वो तो एक वाइफ भी है, तो यहाँ पे तो वो अपने हस्बैंड से भी ले सकती है मेंटेनेंस। ये क्या परिस्थिति है? तो इसी क्वेश्चन का आंसर कि जो माइनर मैरिड फीमेल चाइल्ड है वो बीइंग अ वाइफ अपने हस्बैंड से मेंटेनेंस लेगी या बीइंग अ माइनर डॉटर अपने फादर से मेंटेनेंस लेगी, इसका आंसर करता है पहला प्रोवाइजो। ये ये कहता है कि अगर उस माइनर मैरिड फीमेल चाइल्ड का हस्बैंड सफिशिएंट मीन्स नहीं रखता है तो तब जो मजिस्ट्रेट है वो क्लोज बी के दायरे में रख के उस माइनर मैरिड फीमेल चाइल्ड को मेंटेनेंस दिला सकता है उसके फादर से। वहीं अगर हस्बैंड के पास सफिशिएंट मीन्स है तो बीइंग वाइफ, भले ही वो माइनर है बट बीइंग वाइफ वो क्लोज ए के दायरे में आएगी और अपने पति से मेंटेनेंस का क्लेम कर सकेगी। ऑल राइट, तो ये चीज आपने ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर पहला प्रोवाइजो हो गया है क्लियर। अब क्वेश्चन आता है ये कि मुस्लिम वाइफ या फिर मुस्लिम डिवोर्सी सेक्शन 125 ऑफ CrPC के तहत मेंटेनेंस का क्लेम कर सकती हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर दिया गया था अहमद खान वर्सेस शाहबानो बेगम 1985 के केस में कि हाँ कर सकती हैं। क्यों? क्योंकि Section 125 एक सेक्युलर प्रोविजन है, ये अप्लाई होता है respective of personal law, respective of religion. फर्क नहीं पड़ता है कि जो चार लोग बताए गए हैं ना कि ये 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 इस सेक्शन के तहत मेंटेनेंस का क्लेम कर सकते हैं, फर्क नहीं पड़ता कि उनका रिलीजन क्या है, उनका पर्सनल लॉ क्या कहता है, वो respective of their personal law, their religion पहुंच सकते हैं Section 125 में और इस सेक्शन के तहत मेंटेनेंस का दावा कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि मुस्लिम वाइफ और मुस्लिम डिवोर्सी भी Section 125 ऑफ CrPC के तहत मेंटेनेंस का क्लेम कर सकती हैं। तो ये डिसीजन आया इस केस में और इस डिसीजन को लेकर ना बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी होने लगी कि इस तरह का डिसीजन कैसे दिया जा सकता है, हमारा पर्सनल लॉ तो ये कहता है, हमारे पर्सनल लॉ के तो ये चीज़ अगेंस्ट जा रही है। तो फिर ये कंट्रोवर्सी जब होने लगी तो रिजल्ट निकलता है इस कंट्रोवर्सी का क्या कि पार्लियामेंट पास करती है एक एक्ट जो कि था Muslim women's protection of rights on divorce act 1986, जिसके तहत बिना सेंस की बात की जाती है, मतलब ये कह दिया जाता है कि सिर्फ तभी मुस्लिम महिला Section 125 के तहत मेंटेनेंस का क्लेम कर सकती है जब इस चीज की सहमति देता है उसका पति। पति बेवकूफ थोड़ी है कि अपनी पत्नी को बोल देगा कोई बात नहीं तू डाल दे मेरे खिलाफ एप्लीकेशन Section 125 की, तो इस बात का कोई सेंस ही नहीं है। इसीलिए आगे चल के इस एक्ट के ऊपर कंट्रोवर्सी होती है, सवाल खड़े होते हैं कि ये एक्ट कॉन्स्टिट्यूशनल है या कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। तो फिर इस एक्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चैलेंज किया जाता है Daniel Latifi versus Union of India 2001 के केस में। इस केस में सुप्रीम कोर्ट जो उसने शाहबानो बेगम के केस में डिसीजन दिया था उसको अपहेल्ड कर देती है। तो यहाँ पर देखो ये चीज तो हो गई थी कि डिवोर्सी मुस्लिम महिला जो है वो भी ले सकती है Section 125 के तहत मेंटेनेंस, बट ये चीज होने लग रही थी कि नहीं नहीं वो सिर्फ इद्दत पीरियड तक ले सकती है। तो इसीलिए एक केस आता है Iqbal Bano versus state of UP 2007, जिसमें कहा जाता है कि ये चीज रिस्ट्रिक्टेड नहीं है इद्दत पीरियड तक। और फिर शबाना बानो वर्सेस इमरान खान 2010 के केस में भी यही चीज कही जाती है कि Section 125 ऑफ CrPC के तहत जो मेंटेनेंस का राइट है वो एक्सटेंड होता है इद्दत पीरियड के बाद भी। And then consequently Shamima Bano versus Ashraf Khan 2014 के केस में बात हेल्ड होती है कि जो डिवोर्सी मुस्लिम महिला है वो भी Section 125 ऑफ CrPC के तहत मेंटेनेंस के लिए एंटाइटल है। अब ये चीज आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इद्दत पीरियड का मतलब क्या होता है। इद्दत पीरियड बेसिकली डिवोर्स के बाद 3 ल्यूनर मंथ्स तक का होता है। तो ये चीज होती क्या है, ये चीज आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पर कुल मिलाकर कंक्लूड होता है ये कि मुस्लिम वाइफ और मुस्लिम डिवोर्सी ले सकते हैं मेंटेनेंस Section 125 ऑफ CrPC के तहत। Section 125 CrPC का इनके ऊपर भी अप्लाई होता है। अब यहाँ पर सबसेक्शन 4 में बताया गया है कि कब वाइफ मेंटेनेंस की रेमेडी Section 125 के तहत अपने पति से नहीं ले सकती है, कब वो अपने पति से मेंटेनेंस की रेमेडी Section 125 के तहत लेने की हकदार नहीं रहती है। तो यहाँ पर तीन ग्राउंड बताए गए हैं, इनमें से कोई भी अगर एग्जिस्ट करता है तो फिर वाइफ हो जाती है डिसएंटाइटल Section 125 की रेमेडी लेने से। और यही तीन ग्राउंड हैं ऐसे जिनमें से कोई भी अगर एग्जिस्ट करता है तो अगर मान लो मजिस्ट्रेट ने मेंटेनेंस का ऑर्डर वगैरह दे दिया था तो मजिस्ट्रेट क्या कर देगा, अपने उस ऑर्डर को कैंसिल कर देगा सबसेक्शन 5 के तहत। तो दोनों सबसेक्शन ध्यान रखने हैं। यहाँ पर तीनों ग्राउंड जो दिए गए हैं सबसेक्शन 4 में, वही ग्राउंड सबसेक्शन 5 में बताए गए हैं। पहला ग्राउंड ये है कि जो वाइफ है वो अडल्ट्री में रह रही है। दूसरा ग्राउंड ये हो सकता है कि बिना सफिशिएंट रीजन के पति के साथ रहने से रिफ्यूज कर रही है। तीसरा ग्राउंड हो सकता है कि ये दोनों के दोनों तो म्यूचुअल कंसेंट से ही अलग रह रहे हैं। बट यहाँ पर अगर हम बात करें दूसरे वाले ग्राउंड की कि जो वाइफ है वो सफिशिएंट रीजंस के बिना मना कर रही है पति के साथ रहने से, तो इसके कंटेक्स्ट में ही सबसेक्शन 3 में दूसरा प्रोवाइजो दिया गया है। ये प्रोवाइजो ये कहता है कि अगर मान लो एक वाइफ आई है अपने पति से मेंटेनेंस का क्लेम करने Section 125 ऑफ CrPC के तहत, और पति कह रहा है कि मैं तभी इसको मेंटेनेंस दूंगा जब वो इसके साथ रहेगी, बट पत्नी तो मना कर रही है कि मुझे रहना ही नहीं इसके साथ, तो मजिस्ट्रेट कंसीडर करेगा कि किन वजहों से वो मना कर रही है और उसी अकॉर्डिंग वो डिसीजन देगा। फर्क नहीं पड़ता है कि पति कंडीशन लगा रहा है कि वो तभी उसको मेंटेनेंस देगा जब वो उसके साथ रहेगी। अगर महिला के पास जस्ट ग्राउंड मजिस्ट्रेट को सेटिस्फाई हो रहे हैं कि भाई ये तो सही वजहों से मना कर रही है इसके साथ रहने से, तो तब कंडीशन को दरकिनार करते हुए भी मजिस्ट्रेट यहाँ पर क्या कर सकता है, ऑर्डर दे सकता है मेंटेनेंस का। और जस्ट ग्राउंड क्या हो सकता है पति के साथ रहने से मना करने के? पहला ये हो सकता है कि भाई मेरे आदमी ने तो दूसरी महिला से शादी कर ली, क्यों रहूँ मैं उसके साथ। दूसरा हो सकता है कि ये तो रखेल वखेल रखता है भाई, अच्छा थोड़ी लगता है कि ऐसे रखेल रुखेल रखी हुई है, तो मुझे तो बड़ा अजीब लगता है, मैं कैसे रह सकती हूँ इस ऐसे व्यक्ति के साथ जो रखेल रखा हुआ है।
तो ये जो ग्राउंड बताया है ना, इनमें से कोई भी अगर है तो ये जस्ट ग्राउंड माना जाएगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि एक पति के पास क्या आधार हो सकते हैं जिन आधारों पर वो अपनी पत्नी को Section 125 के तहत मेंटेनेंस देने से अपोज कर सकता है। तो पहला ग्राउंड ये हो सकता है कि मैंने तो कोई नेगलेक्ट ही नहीं किया उसको मेंटेन करने से, कोई रिफ्यूजल ही नहीं किया उसको मेंटेन करने से, बेफालतू में पहुंच गई है Section 125 में। दूसरा ग्राउंड हो सकता है ये कि मैं इसको क्या मेंटेन कर लूँगा, मेरी खुद की औकात नहीं है खुद को मेंटेन करने की, मतलब मेरे पास तो सफिशिएंट मीन्स ही नहीं है। तीसरा हो सकता है ये कि ये बड़े माँ बाप की औलाद मेरे पास आ रही है मुझसे मेंटेनेंस लेने के लिए, इसके पास तो खूब पैसा है, खुद को मेंटेन खुद से कर सकती है ये, मैं काहे का इसको मेंटेनेंस दूंगा, मेरे तो खुद इसके सामने कोई औकात नहीं है मेंटेनेंस इसको देने की, ये खुद को अपने आप ही मेंटेन कर सकती है, सफिशिएंट मीन्स है इसके पास खुद को मेंटेन करने के। तो ये ग्राउंड हो सकता है पोस्ट करने का। इसके अलावा ये ग्राउंड हो सकता है कि मेरी वाइफ जो है ना ये अडल्ट्री में रह रही है, या फिर ये कि हम तो म्यूचुअल कंसेंट से अलग रह रहे हैं। इसके अलावा ये भी ग्राउंड हो सकता है अगर मतलब जो पत्नी है उसने दोबारा से शादी कर लिया तो तब ये ग्राउंड भी हो सकता है कि इसने तो देखो दोबारा से शादी कर लिया है, तो जिससे शादी की है उससे लेना मेंटेनेंस, मैं कौन होता हूँ मेंटेनेंस देने वाला। तो यहाँ पर ये चार लोग जो हकदार होते हैं ना मेंटेनेंस के लिए, उनमें से वाइफ वाला पार्ट हमने कर लिया है कवर। दूसरा क्लोज बी में कह रहे हैं कि माइनर चाइल्ड, चाहे लेजिटिमेट हो इलेजिटिमेट हो, शादीशुदा हो या शादीशुदा ना हो, अगर वो खुद को मेंटेन नहीं कर सकता है तो वो भी यहाँ पर क्लेम कर सकता है मेंटेनेंस। किससे कर सकता है? एनी पर्सन का मतलब क्या है यहाँ पे उसके कंटेक्स्ट में? उसके कंटेक्स्ट में एनी पर्सन का मतलब है उसका फादर, तो अपने फादर से यहाँ पर वो मेंटेनेंस का क्लेम कर सकता है। वहीं लेजिटिमेट या इलेजिटिमेट मेजर चाइल्ड, जिसमें से हम बाहर निकाल देंगे मेजर मैरिड डॉटर को, तो जो मेजर लेजिटिमेट या इलेजिटिमेट चाइल्ड है जो कि मैरिड डॉटर नहीं है, वो फिजिकल या मेंटल एबनॉर्मलिटी की वजह से या किसी इंजरी की वजह से खुद को मेंटेन नहीं कर सकता है, तो उसको मेंटेन करने की जिम्मेवारी भी होती है किसकी? फादर की। तो वो अपने फादर से मेंटेनेंस का क्लेम कर सकता है यहाँ पे। और जैसे कि यहाँ पर क्लोज बी और क्लोज सी में आपको दिख रहा है लिखा हुआ लेजिटिमेट या इलेजिटिमेट, लेजिटिमेट या इलेजिटिमेट, बट यहाँ पर नहीं दिख रहा है लिखा हुआ क्या, एडॉप्टिव चाइल्ड। तो जो एडॉप्टिव चाइल्ड है वो Section 125 ऑफ CrPC के तहत मेंटेनेंस का क्लेम नहीं कर सकता है। बट वहीं जो एडॉप्टिव मदर एंड फादर होते हैं वो अपने एडॉप्टिव चाइल्ड से Section 125 के सबसेक्शन 1 के क्लोज डी के तहत मेंटेनेंस का क्लेम कर सकते हैं। अगर वो खुद को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं तो वो अपने एडप्टिव चाइल्ड से मेंटेनेंस का क्लेम कर सकते हैं, बट एडप्टिव चाइल्ड उनसे मेंटेनेंस का क्लेम नहीं कर सकता है Section 125 में। तो अब यहाँ पर डी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कह रहे हैं कि फादर मदर जो अपने आप को मेंटेन नहीं कर सकते हैं वो क्या कर सकते हैं, अपने बच्चों से मेंटेनेंस का क्लेम कर सकते हैं। तो अब सवाल आता है, बच्चों में क्या सिर्फ और सिर्फ मेल बच्चे की बात की गई है या फिर फीमेल की भी बात की गई है? तो इस कंटेक्स्ट में एक केस आया था, विजय मनोहर अरबट वर्सेस काशीराव राजाराम सवई 1987। इस केस में कहा गया कि फादर मदर जो खुद को मेंटेन नहीं कर सकते हैं वो क्या कर सकते हैं, अपने मेल चाइल्ड के साथ साथ फीमेल चाइल्ड से भी मेंटेनेंस का क्लेम कर सकते हैं। और साथ ही ये चीज़ तो मैंने क्लियर पहले ही कर दी कि एडॉप्टिव चाइल्ड से भी वो मेंटेनेंस का क्लेम कर सकते हैं। बट वहीं अब सवाल ये आता है कि क्या जो स्टेप मदर होती है, जो सौतेली माँ होती है, क्या वो अपने सौतेले बच्चों से मेंटेनेंस का दावा कर सकती है Section 125 ऑफ CrPC में? तो इसका आंसर है हाँ, कर सकती है। वो भी सिर्फ तभी जब वो खुद एक विडो है और उसके खुद के नेचुरल बच्चे नहीं हैं। ऑल राइट, तो ये हो गया आपका यहाँ पर कि कौन कौन एंटाइटल होते हैं Section 125 ऑफ CrPC के तहत मेंटेनेंस के लिए। अब Section 125 में जो बाकी की रामायण है जो रह गई है वो हम निपटाएंगे। फर्स्ट प्रोवाइजो हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये हमने पहले डिस्कस कर लिया था। अब हम डिस्कस करेंगे सेकंड प्रोवाइजो। सेकंड प्रोवाइजो बात करता है जेएम फर्स्ट क्लास की during the pendency of proceeding interim maintenance and proceeding के एक्सपेंस दिलवाने की पावर से। यानी कि बात ये है कि मान लो होता क्या है कि मेरा हस्बैंड है एक्स वाई जेड, वो ठीक से मेरा खर्चा नहीं उठा रहा था। खर्चा नहीं उठा रहा था मतलब ये नहीं है कि मुझे अफलातून चाहिए, मतलब मुझे कोहिनूर हीरा चाहिए, वो नहीं ला के दे रहा था, नहीं, मतलब जैसे नॉर्मली खर्चा वगैरह जो चाहिए होता है एक वाइफ को, खाने पीने की चीज़ें, कपड़े लत्ते, वो नहीं दे रहा, बड़ा हरामी है। अब होता क्या है, मुझे गुस्सा आ जाता है कि कब तक चलता रहेगा ये, तो मैं पहुंच गई जेएम फर्स्ट क्लास के पास कि ये मेरा हस्बैंड है एक्स वाई जेड, इससे मुझे मेंटेनेंस दिलवाओ। मैंने लगाई Section 125 CrPC की एप्लीकेशन, लग गई एप्लीकेशन। अब एप्लीकेशन लग चुकी है, अब एप्लीकेशन पर प्रोसीडिंग चल रही है, पेंडिंग में है, तो अब उस प्रोसीडिंग के दौरान मेरा खर्चा कौन उठाएगा, मुझे मेंटेनेंस कौन देगा, प्रोसीडिंग में जो खर्चा लग रहा है वो कौन उठाएगा। तो इसीलिए यहाँ पर वर्ड यूज होता है इंटरिम मेंटेनेंस। जब तक फाइनल ऑर्डर नहीं आ जाता, तब तक उस बीच मुझे इंटरिम मेंटेनेंस दिलवा सकता है जेएम फर्स्ट क्लास और प्रोसीडिंग का खर्चा दिलवा सकता है जेएम फर्स्ट क्लास। किससे? मेरे पति से। मैं जेएम फर्स्ट क्लास के पास जाऊंगी, मैं बोलूँगी यार दिलवा दो मेरे पति से इतने इंटरिम मेंटेनेंस ही दिलवा दो, प्रोसीडिंग का खर्चा वगैरह दिलवा दो। तो यही चीज़ है यहाँ पे सेकंड प्रोवाइजो में। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे सेकंड प्रोवाइजो का एप्लीकेशन लगाना पड़ेगा। अब जो एप्लीकेशन लगा है कि इंटरिम मेंटेनेंस दिलवा दो, एक्सपेंस दिलवा दो प्रोसीडिंग का, तो उस एप्लीकेशन को ना मजिस्ट्रेट के ऊपर है कि वो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कोशिश करे साठ दिन के अंदर निपटाने की। किस दिन से साठ दिन के अंदर? जिस दिन मेरे पति को इस एप्लीकेशन का नोटिस सर्व हुआ है उस तारीख से साठ दिन के अंदर। तो ये दिन ध्यान रखने हैं आपने। बाकी एक्सप्लेनेशन तो हमने डिस्कस कर ही लिया था और यहाँ पर ना काफ़ी सारे केसेस ऐसे ऐसे करके लिखे हुए हैं। पीडीएफ जब आप परचेज करोगे ना उसमें आपको काफ़ी इस तरीके से लिखे हुए केसेस दिखेंगे, जिनमें जो जो मैंने बोल्ड किए हुए हैं, जो जो मैंने अंडरलाइन किए हुए हैं, जो जो चीज़ें मैंने हाईलाइट की हुई हैं, वो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपके प्री मेंस इन एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। तो ये चीज़ें आपने ध्यान रखनी है। अब मान लो मेंटेनेंस का ऑर्डर दिया है मजिस्ट्रेट ने या फिर इंटरिम मेंटेनेंस और प्रोसीडिंग के एक्सपेंस दिलाने के लिए ऑर्डर दिया है, तो वो ऑर्डर कब से लागू होगा? तो पहला तो ये कह रहे हैं सबसेक्शन टू में कि उसी डेट से लागू हो जाएगा जिस तारीख को ऑर्डर आया है। दूसरा कह रहे हैं कि अगर मजिस्ट्रेट ऑर्डर करता है ये कि नहीं उस तारीख से नहीं बल्कि उस तारीख से लागू होगा जब एप्लीकेशन लगी थी इस ऑर्डर के लिए, तो उस तारीख से लागू होगा। अब सबसेक्शन थ्री में ना उस व्यक्ति का भी इलाज बताया गया है कि उस व्यक्ति के साथ क्या करना है जो ऑर्डर किया गया था ना कि मेंटेनेंस दे तू या इंटरिम मेंटेनेंस और प्रोसीडिंग के एक्सपेंस दे, वो वो नहीं दे रहा है, तो तब उसके साथ क्या किया जाए। तो अगर वो व्यक्ति ऐसा बिना सफिशिएंट कॉज के किया है, वो जो मजिस्ट्रेट ने यहाँ पर उसको ऑर्डर दिया था उसका कंप्लाई करने में बिना सफिशिएंट कॉज के वो अगर फेल हो गया है, तो तब जो जेम फर्स्ट क्लास है वो उसके हर ब्रीच के लिए क्या करेगा, वारंट इशू करेगा। और जो पैसा, जो अमाउंट देने में वो फेल हो गया है ना, उसको इस तरीके से वो रिकवर कर सकेगा, वसूल सकेगा, लिवाई कर सकेगा, जैसे कि फ़ाइन को लिवाई करते हैं, फ़ाइन को वसूलते हैं। और इस संबंध में CrPC के प्रोविज़न आप देख सकते हो सेक्शन 30, 431 एंड सेक्शन 421 से लेकर 424 तक के प्रोविज़न। वहीं आईपीसी के सेक्शन देख सकते हो इस बारे में सेक्शन 63 से लेकर 70 तक के प्रोविज़न, जहाँ पर फाइन के बारे में काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इसके अलावा अगर किसी भी मंथ जो अलाउंसेस उसको पे करना था उसको पूरा का पूरा या उसका कोई पार्ट वो व्यक्ति फेल हो जाता है पे करने में, लाइक मेंटेनेंस के रूप में या इंटरिम मेंटेनेंस और प्रोसीडिंग के एक्सपेंस के रूप में जो उसको देना था वो अगर किसी भी मंथ या तो पूरा का पूरा या फिर उसका कोई पार्ट अगर नहीं देता है तो ऐसी सिचुएशन में उसके अगेंस्ट मजिस्ट्रेट सेंटेंस भी पास कर सकता है। क्यों? क्योंकि वारंट को एग्जीक्यूट किया गया और अभी तक उसने जो उसको पे करना था वो उसने पे नहीं किया है, तो अब उसके अगेंस्ट सेंटेंस पास कर सकता है जेएम फर्स्ट क्लास उतने पीरियड की जो एक्सटेंड कर सकती है एक महीने तक या फिर उतने टाइम तक जो एक्सटेंड कर सकती है जब तक कि वो वो अमाउंट नहीं दे देता है जिसके ना देने की वजह से उसके अगेंस्ट सेंटेंस पास की जा रही है। इन दोनों में से जो भी पहले होगा उतने टाइम तक वो इम्प्रिजनमेंट एक्सटेंड करेगी। बट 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 ध्यान ये रख लो कि ये चीज़ ऊपर वाली जो है वो तभी की जाएगी जब जो अमाउंट ड्यू है उसकी रिकवरी के लिए, जब से अमाउंट ड्यू है उस तारीख से एक साल के अंदर कोर्ट में एप्लीकेशन लगा दिया हो, तभी यहाँ पर सबसेक्शन 3 के तहत जो कार्यवाही की जा रही है, जो वारंट इशू किया जा रहा है अमाउंट को फाइन की तरह वसूलने का, वो चीज़ की जाएगी। बाकी जो सेकंड प्रोवाइजो है हमने वो डिस्कस कर लिया था जब हमने सबसेक्शन 4 और सबसेक्शन 5 पढ़ा था तभी, और सबसेक्शन 4 और सबसेक्शन 5 भी हमने पढ़ लिया, तो इसको हम दोबारा से डिस्कस नहीं करेंगे। तो यहाँ पर आपका Section 125 होता है कंप्लीट। सवाल ये आता है कि Section 125 के तहत जो ऑर्डर पास किया जाता है वो कब तक इन्फोर्समेंट में रहता है? तो इसका आंसर ये है कि वो तब तक इन्फोर्समेंट में रहता है जब तक या तो वो Section 125 के सबसेक्शन 5 के तहत कैंसिल नहीं कर दिया जाता, या फिर जब तक कि वो Section 127 के तहत मॉडिफाई नहीं कर दिया जाता। ऑलराइट, अब सवाल ये आता है कि ऑर्डर जिस व्यक्ति के अगेंस्ट पास हुआ है Section 125 के तहत उसको क्या रेमेडी है, वो क्या कर सकता है, क्या कुछ उपचार उसके लिए भी है? तो उसके लिए उपचार ये है कि वो रिवीजन की एप्लीकेशन फाइल कर सकता है कोर्ट में सेक्शन 397 ऑफ CrPC के तहत। कौन सी कोर्ट में? हाई कोर्ट में या फिर कोर्ट ऑफ सेशन में। अब यहाँ पर Section 126 प्रोसीजर बताता है Section 125 का। हेडिंग से काम नहीं चलेगा यहाँ पे। अंदर इस सेक्शन में ना चार बातें हैं, चारों बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये है बताई गई कि प्रोसीडिंग किस डिस्ट्रिक्ट में चल सकती है Section 125 की। दूसरी बात ये कि जो एविडेंस वगैरह है इस प्रोसीडिंग में वो किसके समक्ष लिए जाएंगे और किस तरीके से रिकॉर्ड किए जाएंगे। तीसरी बात ये कि कब जो प्रोसीडिंग चली है Section 125 के तहत वो एक्सपार्टे प्रोसीड की जा सकती है, और अगर एक्सपार्टे प्रोसीड की जा रही है तो जिस व्यक्ति के अगेंस्ट एक्सपार्टे प्रोसीडिंग की जा रही है उसको क्या उपचार है। और चौथी बात ये बताई गई है सबसेक्शन 3 में कि जो कोर्ट Section 125 की एप्लीकेशन से डील कर रही है उसको पूरी पूरी पावर है, जैसा सही लग रहा है वैसा वो ऑर्डर दे सकती है कॉस्ट के बारे में। तो ये चार बातें हैं इस सेक्शन में, ध्यान रखनी है कि कौन से सब सेक्शन में कौन सी बात है और प्रोवाइजो में क्या है। अब हम यहाँ पर Section 126 के हर एक सबसेक्शन को खोल खोल के पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखो सबसेक्शन 1 में ये कहा गया है कि जिस व्यक्ति के अगेंस्ट प्रोसीडिंग चलानी है Section 125 की, वो उस डिस्ट्रिक्ट में चलाई जा सकती है जहां पर वो है, या फिर जहां पर वो रहता है या उसकी वाइफ रहती है, या फिर जहां पर वो लास्ट टाइम अपनी वाइफ के साथ रहा। वहीं अगर मेंटेनेंस चाहिए किसके लिए, इलेजिटिमेट चाइल्ड के लिए, तो जहां पर वो लास्ट टाइम उस इलेजिटिमेट चाइल्ड की मदर के साथ रहा। तो इन तीनों में से किसी भी डिस्ट्रिक्ट में Section 125 की प्रोसीडिंग चलाई जा सकती है। इन तीनों में से कोई सी भी जगह हो सकती है Section 125 की प्रोसीडिंग का फॉरम या फिर कह सकते हैं वेन्यू। सबसेक्शन 2 ये कहता है कि सारे के सारे एविडेंस इस तरह की प्रोसीडिंग में जिस व्यक्ति के अगेंस्ट प्रोसीडिंग चल रही है उस व्यक्ति की प्रेजेंस में लिए जाएंगे, और अगर उस व्यक्ति की पर्सनल अटेंडेंस डिस्पेंस की गई है, उस व्यक्ति को पर्सनली अटेंड होने से छूट दी गई है, तो तब उस व्यक्ति के प्लीडर की प्रेजेंस में। और एविडेंस को रिकॉर्ड किया जाएगा किस तरीके से, इस तरीके से जैसा कि सम्मन केस में होता है। प्रोवाइजो में ये कहा गया है कि अगर मजिस्ट्रेट को सेटिस्फाइड होता है ये कि जिस पर्सन के अगेंस्ट यहाँ पर मेंटेनेंस का ऑर्डर दिया जाना है, जिस पर्सन के अगेंस्ट प्रोसीडिंग चल रही है ना यहाँ, वो भाई साहब विलफुली सर्विस को अवॉइड कर रहा है या फिर विलफुली नेग्लेक्ट कर रहा है कोर्ट में अटेंड होने से, तो तब मजिस्ट्रेट क्या कर सकता है, अब मजिस्ट्रेट मामले में प्रोसीड कर सकता है, मामले को डिटरमिन कर सकता है एक्स पार्टे, बिना उस व्यक्ति को सुने, बिना उस व्यक्ति के। और इस तरीके से अगर कोई ऑर्डर आता है तो उसको ना जिस व्यक्ति के अगेंस्ट ऑर्डर आया है, जिस व्यक्ति के अगेंस्ट एक्स पार्टे प्रोसीडिंग हुई है, वो ना सेट असाइड करवा सकता है गुड कॉज शो करके, एप्लीकेशन लगा के, कितने टाइम के अंदर, जिस तारीख को ऑर्डर आया उस तारीख से 3 महीने के अंदर। और फिर मजिस्ट्रेट उसको कर सकता है सेट असाइड वो टर्म्स एंड कंडीशन लगाकर जो कि उसको लग रही हैं जस्ट एंड प्रॉपर। और टर्म्स में इंक्लूड है ये भी ऑर्डर दिया जाना कि भाई तू अब अपोजिट पार्टी को कॉस्ट पे कर। ऑलराइट, बाकी कॉस्ट वाला प्रोविजन जो सबसेक्शन 3 में दिया गया है ये हमने डिस्कस कर लिया था। तो यहाँ पर आपका Section 126 CrPC का होता है कंप्लीट। अब यहाँ पर ये चीज़ है कि अगर ऑर्डर दे दिया गया है तो क्या वो पत्थर की लकीर हो गई है?
क्या उसमें कोई बदलाव हो सकता है या फिर वो पत्थर की लकीर हो गई है? तो इसी का आंसर करता है Section 127। इससे ना सवाल आता है मेंस में ये कि मेंटेनेंस या इंटरिम मेंटेनेंस के जो भी अलाउंस देने के लिए मजिस्ट्रेट ने ऑर्डर किया है, क्या उन अलाउंस में कोई ऑल्ट्रेशन हो सकता है, कोई बदलाव किया जा सकता है? तो जी हाँ, किया जा सकता है। कब किया जा सकता है? तो सबसे पहले सबसेक्शन 1 में ये कहा गया है कि जिसको दिया जा रहा है या जिसको ऑर्डर किया गया है कि तू देगा, इन दोनों में से किसी के भी अगर सर्कमस्टांसेस में कोई बदलाव आता है, लाइक लेने वाला जो है वो बहुत ज़्यादा अमीर हो गया है, वो मतलब अब कैपेबल हो गया है कि वो खुद को मेंटेन कर सकता है, या फिर जो देने वाला है उसकी परिस्थितियों को देखकर कम अलाउंस मजिस्ट्रेट ने तय किया था कि इतना तो ये दे ही नहीं पाएगा, तो इसलिए इससे कम ही अलाउंस हम, मतलब कम ही पैसा इससे हम मेंटेनेंस के तौर पे हम लेंगे। तो अब कल के दिन होता यह है कि वो तो बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया है। तो अगर इस तरीके से कोई भी बदलाव आता है, अमीर हो जाता है देने वाला, या वो गरीब हो जाता है, इंसॉल्वेंट हो जाता है, या फिर जो ले रहा है वो कैपेबल हो जाता है खुद को मेंटेन करने के लिए, तो इस तरह के बदलाव को जब प्रूफ कर दिया जाता है तो जो मजिस्ट्रेट है वो बदलाव को कंसीडर करते हुए जो ऑल्ट्रेशन करना उसको सही लग रहा है वो ऑल्ट्रेशन कर सकता है मेंटेनेंस या फिर इंटरिम मेंटेनेंस के अलाउंस में। सेकेंडली यहाँ पर ये कहा गया है कि अगर सिविल कोर्ट में मान लो मामला गया है, अब civil court competent civil court है और वो कोई डिसीजन दे दी है जिसकी वजह से, जिसके परिणाम स्वरूप लग रहा है मजिस्ट्रेट को ये कि Section 125 में जो उसने कोई ऑर्डर दिया था, चाहे वो मेंटेनेंस अलाउंस देने के लिए उसने ऑर्डर किया था या इंटरिम मेंटेनेंस दिलवाने के लिए उसने ऑर्डर किया था, वो ऑर्डर कैंसिल कर देना चाहिए, तो अकॉर्डिंगली वो कैंसिल कर देगा, या फिर उसमें कुछ वेरिएशन करना चाहिए तो अकॉर्डिंगली वो वेरिएशन कर देगा। यहाँ पर सबसेक्शन 3 में कुछ परिस्थितियाँ देखने को मिलती हैं जिनमें मजिस्ट्रेट क्या कर रहा है, ऑर्डर को ही कैंसिल कर दे रहा है। तो सबसे पहले देखो चीज़ ये कही गई है कि अगर Section 125 में जो ऑर्डर आया है वो किसी महिला के फेवर में आया है, किसी ऐसी महिला के फेवर में आया है जिसको उसके पति ने डिवोर्स दिया है या जिसने अपने पति से डिवोर्स लिया है, तो अगर मजिस्ट्रेट को ये सेटिस्फाई होता है कि डिवोर्स के बाद उस महिला ने दोबारा से शादी कर ली है, तो शादी की तारीख से मजिस्ट्रेट क्या कर देगा, उसने 125 में जो भी ऑर्डर दिया उसको कैंसिल कर देगा। दूसरी परिस्थिति ये है कि अगर महिला को उसके पति ने डिवोर्स दिया है और महिला रिसीव की है सेक्शन 125 का ऑर्डर दिए जाने की तारीख से पहले या तारीख के बाद, क्या चीज़, वो सारा का सारा सम मतलब पैसा वगैरह जो कि डिवोर्स पर किसी कस्टमरी या पर्सनल लॉ की वजह से जो पार्टीज के ऊपर अप्लाई होता है, पेबल होता है कि ये हमारे कस्टमरी लॉ या पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग ये चीज़ है कि डिवोर्स के टाइम पे ये पैसा महिला को दिया जाना है। तो अगर वो पैसा रिसीव कर लिया है 125 का ऑर्डर आने से पहले या आने के बाद, तो तब मजिस्ट्रेट 125 के ऑर्डर को कर देगा कैंसिल। और अगर जो ये होल सम है उस महिला ने ऑर्डर आने से पहले रिसीव किया है तो वो कैंसिल करेगा उस तारीख से जिस तारीख को ऑर्डर आया, और बाकी केसेस में उस तारीख से कैंसिल कर देगा जिस तारीख को वो पीरियड एक्सपायर होता है, जिस पीरियड के लिए मेंटेनेंस एक्चुअल में हस्बैंड के द्वारा वुमन को पे किया गया है। तीसरी परिस्थिति यह है कि वुमन ने क्या किया है, अपने हस्बैंड से डिवोर्स लिया है और वॉलेंटरली उसने मेंटेनेंस या फिर इंटरिम मेंटेनेंस लेने का जो राइट है वो सरेंडर कर दिया है डिवोर्स के बाद। तो तब जो ऑर्डर मजिस्ट्रेट ने 125 में दिया है, जिस तारीख को ऑर्डर दिया है उस तारीख से उस ऑर्डर को कर देगा कैंसिल। सबसेक्शन 4 में बस इतनी सी बात कही गई है ये कि अगर सिविल कोर्ट में मामला चल रहा है मेंटेनेंस की रिकवरी का या डाउरी की रिकवरी का, तो उस मामले में डिक्री देते टाइम CrPC के सेक्शन 125 के ऑर्डर को भी कंसीडर किया जाएगा। बस इतनी सी बात है यहाँ पे। तो यहाँ पर आपका सेक्शन 127 होता है कंप्लीट। सेक्शन 128 में 125 के ऑर्डर के एनफोर्समेंट की बात की गई है। कहा यह गया है कि जो ऑर्डर आया है 125 का, उसकी copy without payment free of cost या तो उस पर्सन को दी जाएगी जिसके फेवर में ऑर्डर आया है, या फिर उसके गार्जियन को दी जाएगी, या फिर जिस पर्सन को बोला गया है कि इस पर्सन को मेंटेनेंस या इंटरिम मेंटेनेंस के अलाउंसेज वगैरह पे किए जाएंगे उस पर्सन को दी जाएगी। ऑल राइट, इन तीनों में से किसी को भी दी जाएगी। और जो ऑर्डर आया है वो ऑर्डर मजिस्ट्रेट के द्वारा किसी भी जगह जहां पर वो व्यक्ति है जिसके अगेंस्ट ऑर्डर आया है, क्या कर सकता है, एनफोर्स कर सकता है। तो यहाँ पर आपका चैप्टर नंबर 9 CrPC का होता है कंप्लीट। कहीं पर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम टेलीग्राम पर कहीं पर भी पूछ सकते हैं। CrPC, आईपीसी ये दो सब्जेक्ट हैं जिनके वीडियो कोर्स अवेलेबल हैं, और इन दोनों सब्जेक्ट के साथ साथ और भी कुछ सब्जेक्ट हैं जिनकी लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, उनके ना पीडीएफ नोट अवेलेबल है। अगर आपको इनमें से कुछ भी परचेस करना है तो परचेस करने के लिए या तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, मेरा ईमेल एड्रेस आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, या फिर आप मुझे मेरे टेलीग्राम आईडी पर मैसेज कर सकते हैं। मेरी टेलीग्राम आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है।
जाते जाते ज़रूर कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा। मेरे पर एक फेवर कर दिया करो, कमेंट सेक्शन में कुछ ना कुछ ज़रूर लिखा करो और वीडियो को ना लाइक भी कर दिया करो। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं CrPC के अगले वीडियो में।